अब हेलो बच्चों, अब ये करने वाले हैं हम थर्टी फोर्थ क्वेश्चन और ये काफ़ी इजी क्वेश्चन है बच्चों। देखो आज पहले आप इस क्वेश्चन को आ, पहले ये वाला एग्जांपल ना लेकर मैं एक छोटा सा एग्जांपल दूंगा, उसके बाद देखिए सारे क्वेश्चन जितने भी होते हैं ना आपको बहुत ईजी लगने वाले हैं। पहले तो देखो ये क्वेश्चन पढ़ लो। ये कह रहा है कि भाई four eighty is divided among X number of childrens, ठीक है, और फिर बोल रहा है कि number of childrens one twenty more then each would have got twelve less, find X. इसका मतलब क्या बच्चों, देखो एक सिंपल सा अगर मैं आपको एक एग्जांपल दूं, इससे करने से पहले मैं एक एग्जांपल देता हूँ। Let suppose हम पे ना, ये करने से पहले मैं आपको ना एक नेक्स्ट पेज पे ही देता हूँ, फिर मैं यहाँ से इसको क्वेश्चन करूँगा, ठीक है। यही वाला क्वेश्चन है। लेट सपोज मैं एक एग्जांपल लेता हूँ और बहुत अच्छा एग्जाम्पल है बच्चों, ठीक है, ये ध्यान से देखिए। अगर मैं बोल रहा हूँ कि भाई मेरे पे कितने रुपए हैं, हंड्रेड रुपीज़ है। कितने रुपीज़ है मेरे पे, हंड्रेड रुपीज़, ठीक है। और नंबर ऑफ स्टूडेंट्स, स्टूडेंट्स है मेरे पे एक्स। अब ध्यान से देखो, मैंने आपको एक्स बोला पर मेरे पे नंबर ऑफ स्टूडेंट है टेन, ठीक है। अब मुझे इसको ना बांटना है, सौ रुपये को इस दस लोगों में बांटना है, तो मैं क्या करूँगा, हंड्रेड अपॉन टेन कर दूंगा ना, तो कितना बचा, तो हर बच्चे पे दस रुपये आ रहा है। दस स्टूडेंट थे, लेट सपोज मुझे सौ रुपये बांटने थे, तो देखो अगर मैंने इसको डिवाइड किया तो दस रुपये आ रहा है ना हर स्टूडेंट पे। अब अगर क्वेश्चन ये अराइज होता है, अब क्वेश्चन ये अराइज होता है कि भाई नंबर ऑफ स्टूडेंट, तो अभी तो पहले तो ये था कि भाई सौ रुपये था और स्टूडेंट मेरे पे दस थे, तो देखो दस रुपये हर बच्चे पे आ रहा है। अब क्वेश्चन ये अराइज हो रहा है, नेक्स्ट क्वेश्चन में ये बोल रहा है कि भाई दस बच्चे और बढ़ गए, क्या बच गए, दस बच्चे और बढ़ गए। तो लेट सपोज मेरे पे सौ रुपये थे और दस बच्चों को मैंने और बढ़ा दिया, तो दस प्लस दस तो कितना हो गया बच्चों, हंड्रेड अपॉन ट्वेंटी। तो अब कितने बचेंगे देखो, अब हर बच्चे पे पाँच रुपये जाएगा, जाएगा कि नहीं जाएगा, है ना। तो अब क्वेश्चन में ये देखो, इस क्वेश्चन में बोल रहा है कि भाई बारह रुपये लेस लग रहा है। अब ध्यान से देखो, इस क्वेश्चन में ये आएगा कि भाई अगर दस, दस बच्चे, इतना मैंने दस, सौ रुपये था मेरे पे, दस बच्चों पे बांटने थे, फिर वही सौ रुपये मेरे को बीस बच्चों में बांटने थे। तो अब अगर मैं ये वाला केस करता हूँ ना तो मुझे पाँच रुपये की कमी हो रही है। तो इस केस में क्या होगा, देखो इस वाले से दस रुपये वाला जो ये था, अगर मैं इसको इस वाले से माइनस करूँगा पाँच रुपये वाले से, तो कितना आ रहा है मेरे पे, पाँच रुपये तो आ रहा है। यही तो बोल रहा था वो कि पाँच रुपये की कमी हो रही है, यही बोल रहा था वो, पाँच रुपये की कमी हो रही है। तो देखो दस माइनस पाँच करा तभी तो पाँच रुपये की कमी हुई उसको। पहले वाले के केस में उसको दस रुपये मिल रहे थे हर स्टूडेंट को, दूसरे वाले के केस में उस हर स्टूडेंट को पाँच रुपये मिल रहे थे। और उसने बोला भाई जब मैंने इसको इससे माइनस किया तो मुझे पाँच रुपये की कमी मिल रही है। समझ में आ रहा है? तो क्वेश्चन मुझे ऐसे ही करना है बच्चों, ये वाला बहुत ही ईजी क्वेश्चन होते हैं बच्चों, बहुत ही ईजी। तो देखो इसको अब करते हैं, बहुत ही ईजी क्वेश्चन है बच्चों ये। तो देखो अब बोल रहा है कि भाई चार सौ अस्सी रुपये थे और एक्स स्टूडेंट थे और मुझे इसको बांटना है, ठीक है। अब देखो फर्स्ट केस में क्या है कि नंबर ऑफ शेयर्स क्या हो जाएंगे, Shares of each student कितना होगा बच्चों, ये होगा 480 अपॉन एक्स स्टूडेंट्स, ठीक है, 480 रुपीज़ अपॉन एक्स स्टूडेंट, तो नंबर ऑफ शेयर आ जाएगा। अब दूसरे केस में क्या कह रहा है बच्चों, दूसरे केस में कह रहा है, सेकंड केस में कह रहा है ये कि भाई अगर, अगर 20 स्टूडेंट बढ़ गए, ठीक है, पैसे तो वही रहने वाले, पर अगर 20 स्टूडेंट बढ़ गए, सेकंड केस ये था, 20 स्टूडेंट बढ़ गए तो भाई 12 रुपए की कमी होने वाली है उस पर। तो देखो बच्चों, मैंने अभी क्या बताया था आपको, ये इससे इसको रिलेट करो। देखो जब मेरा पहला केस था उसमें 10 रुपये मिले थे हर स्टूडेंट को, दूसरे केस में अब मैं पहले वाले केस से सेकंड वाले केस को माइनस करूंगा तो मुझे कितने रुपए का घाटा हो रहा है, 12 रुपये का। बस अब मुझे यही करना है, देखो कितना ईजी हो जाएगा। तो 480 अपॉन एक्स, ठीक है, 480 upon x minus 480 upon x plus twenty equals to कितना रुपये का घाटा हो रहा है, 12 रुपये का, 12। देखो कितना इजी होते हैं क्वेश्चन। इसको ना बस थोड़ा सा जब भी आप क्वेश्चन करते हो ना तो अपने आप ना अपने दिमाग में कुछ बनाया करो कि यार ऐसे कुछ क्वेश्चन ना लिख के ना कुछ इजी सा लिखा करो और फिर उसको रिलेट करो और फिर क्वेश्चन से जोड़ो। देखो उसके बाद आपको बहुत मज़ा आने वाला है। मैं क्या करता था जब स्कूल में था, नाइन्थ में, टेंथ में, नाइन्थ में, तो मैं क्या करता था, बस देखता था जो टीचर ने कराया बस उसी को मेमोराइज करके कर लेते थे। पर वो बहुत ही गलत होता है बच्चों, वो आपको ज़्यादा देर तक साथ नहीं देगा। आपको एक दो तीन मिनट मतलब एक दो महीने रहेगा आपके पास, ये ऐसे करना है ऐसे करना है। इसको ना आप प्रैक्टिकली देखोगे ना जब आप, तो आपको बहुत ईजी होने वाला है। ये बहुत ईजी होते हैं क्वेश्चन, ठीक है। आप ज़रूरी नहीं है, देखो हम पहले स्टूडेंट ही थे टीचर होने से पहले तो, तो हमें भी दिक्कत होती थी इन क्वेश्चनों में। ऐसा नहीं है कि हमें बस आ गया इसको कर कर, तो इसको प्रैक्टिस करोगे और जब आप प्रैक्टिकली करोगे इन चीज़ों को तो बहुत ईजी होने वाले हैं। चलो करते हैं, कितना ईजी हो गया देखो अब तो। तो आप ना पहले हर छोटी छोटी चीज़ें देखा करो कि यार मैं कैसे कर सकता हूँ इसको, है ना। ऐसा करो कि थोड़ा आपको भी ईजी लगे। तो देखो अब इसका मैं एलसीएम लेता हूँ, तो ये हो जाएगा अब कितना, 480 x plus twenty minus four eighty x equals to twelve. अब बच्चों ये वाला क्वेश्चन जो भी है अब यहाँ से आप खुद करोगे और मुझे आंसर बताओगे आप कमेंट सेक्शन में, ठीक है। और ये बहुत ही इंपॉर्टेंट है बच्चों, ये खुद करोगे आप, ये आपका खुद काम है। इसका सेकंड पार्ट मैं करवाता हूँ।